हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आपको बता दूं, जो टेस्ट हम लोगों ने कंडक्ट करवाया था पटवारी का, जो आप लोगों का एग्जाम अब एक सितंबर को डेट अनाउंस हो चुकी है, जिसमें बीस हज़ार पाँच सौ के करीब करीब बच्चे जो हैं वो कम्पीट करेंगे कुछ सिलेक्शंस के लिए, यानी कि कुछ वैकेंसीज के लिए। तो पहले टेस्ट के लिए बात करेंगे, जो अपडेटेड वाला करवाया गया था उसका रिजल्ट क्या रहा है, Cut Off क्या रहता अगर यही एक्चुअल एग्जाम होता, अभी भी कितना टाइम है, क्या चीज़ें किस तरीके से हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं, तो थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। जो लोग इस चैनल पे नहीं हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। टेस्ट का स्केड्यूल की अगर मैं बात करूं तो ये हम लोगों का जो टेस्ट था ये बीस जुलाई वाला था। अब जो अगला टेस्ट होगा वो पाँच अगस्त को कंडक्ट करवाया जाएगा। पाँच अगस्त के लिए वापस से आपको पंद्रह दिन का टाइम दिया जाता है ताकि आप लोग अच्छे से रिवीजन करके आएँ। इसके अलावा अगर आप लोग जे एंड के से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासतौर पे जेके पुलिस और जो SUB INSPECTOR CONSTABLE की वैकेंसीज आने वाली है या जो Naib Tehsildar की है, इसके लिए आपको पूरे डिटेल कोर्स हमारी ऐप पे मिल जाएंगे। आप लोगों का वहाँ पे डेली फ्री टेस्ट भी कंडक्ट करवाए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को, आज के इस टेस्ट के एनालिसिस को। उसके बाद थोड़ा सा हम लोग सिलेबस पे भी एक बारी बात करेंगे कि अभी क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट करना बाकी है, आ, या फिर पहले हम लोग एक बारी सिलेबस पे बात कर लेते हैं, उसके बाद टेस्ट पे आएंगे। देखो यहाँ पे जो सिलेबस है एक सौ बीस नंबर का, इस एक सौ बीस नंबर में जो सेक्शंस अगर दो फिफ्टी परसेंट वेटेज लेके चलती है वो सिर्फ आपकी जनरल नॉलेज है। ये हम लोग पहले भी बहुत बार बात कर चुके हैं। और इन सेक्शंस में एक ऐसी सेक्शन है जो कि अभी तक आप लोगों को टिप्स पे होनी चाहिए, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे भी मिले हैं जो कि जब ये वैकेंसी आई थी उस टाइम से लेके अभी तक सिर्फ इसी के लिए तैयारी कर रहे हैं और मतलब वो अपनी तैयारी बहुत अच्छे लेवल पे ले जा चुके हैं। लेकिन अभी क्या है, अभी हम लोगों को ये जो ये सेक्शन है ना, इसको लाइटली नहीं लेना है। रीजन क्या है अब मैं आपको बताऊंगा इसी टेस्ट के एग्जाम्पल के तौर पे। देखो अभी हम लोगों ने पेपर कंडक्ट करवाया था, ये टेस्ट की अगर बात की जाए ओवरऑल मॉडरेट लेवल का टेस्ट था। पहली सेक्शन थी general knowledge and current affairs, moderate level की थी। इस बार हम लोगों ने SCIENCE एंड टेक के और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन जो थे उनको थोड़ा ज़्यादा रखा था और हर टेस्ट में हम लोग ये चीज़ें जो है वो चेंज करते रहेंगे इस बार भी। लेकिन बच्चे जो है इस सेक्शन में अच्छा स्कोर करके आए हैं, बहुत सारे बच्चों ने इसमें अपना जो स्कोर रखा है वो अच्छा था। General knowledge with special reference to J and K easy था, बहुत ईजी था। इनफैक्ट इस टेस्ट की सबसे ईजी सेक्शन यही थी जी, लेकिन इसमें भी बच्चों ने बहुत ही बेहतरीन, इनफैक्ट ट्वेंटी प्लस बहुत सारे बच्चे जो टॉपर्स में थे वो ट्वेंटी प्लस गए हैं आउट ऑफ ट्वेंटी फोर। और आपको बता दूं JKSSB जो करंटली जो सिलेबस जो पेपर कंडक्ट करवा रही है वो इसी लेवल का क्वेश्चन इसमें से पूछ रही है। तो आप लोगों की तैयारी यहाँ पे दिखा देती है कि कितनी अच्छी जा रही है।
अब बात करते हैं हमारी मेन तीन सेक्शंस के ऊपर। देखो मेन तीन सेक्शंस क्यों कह रहा हूं मैं यहाँ पे, क्योंकि ये सेक्शंस में अगर आपका एक अच्छा होल्ड है, ये आपको एक एडवांटेज देगी, एक लीड देगी बाकी बच्चों के कंपैरिजन में। यहाँ पे जनरल ENGLISH की बात करूँ, मॉडरेट लेवल की थी, पंद्रह प्लस इसका सेफ स्कोर था। मेंटल एबिलिटी REASONING, यहाँ पे क्या है, ये सिर्फ REASONING पार्ट है, इसमें MATH नहीं है। जैसे जूनियर असिस्टेंट में MATH के कुछ चैप्टर हैं और आ, कुछ चैप्टर REASONING है, इसमें सिर्फ प्योर REASONING है। आप लोगों को बस ये बोलूंगा कि जो भी बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोग यहाँ पे इनफैक्ट इसमें तो टाइम स्पीड डिस्टेंस भी नहीं है, तो यहाँ पे क्या है, अठारह नंबर की इस सेक्शन में कोशिश करो कि स्कोर को बढ़ाने की। पेपर में लेवल आपको बेसिक ही मिलेगा, एक्यूरेसी मेंटेन करने की कोशिश करो। अगर एक्यूरेसी मेंटेन से ये मतलब है अगर नहीं आता तो आप लोग क्वेश्चन को स्किप कर दो, एटलीस्ट नेगेटिव मार्किंग तो यहाँ पे मत हो, नहीं होनी चाहिए किसी भी बच्चे की। तो ये एक चीज़ का आपको जो है ध्यान रखना है। इसके बाद जो अगली सेक्शन थी, इसके बाद ही जो अगली सेक्शन थी वो थी कंप्यूटर अवेयरनेस, यानी कि नॉलेज ऑफ कंप्यूटर की। मॉडरेट लेवल की ये सेक्शन थी, ओवरऑल टेस्ट मॉडरेट था। इसका Cut Off हम लोग जो यहाँ लिख रहे हैं वो अभी जो बच्चों ने दिया, देखो दो दिन पहले ही हम लोगों ने डाला था, अभी तक बच्चों ने कम अटेम्प्ट करा है, लेकिन मैं आपको बस एक आइडिया दे देता हूँ कि बहुत सारे बच्चे इस टेस्ट में भी नाइन्टी प्लस के हैं। तो ये एक चीज़ है कि कंपटीशन इसमें अच्छा खासा देखने को मिलेगा। कोशिश करो कि आप लोगों को अगर अभी कोई वीक एरिया है या वीक जोन है उसको स्ट्रॉन्ग करने की, क्योंकि इसमें इस सिलेबस में खास तौर पे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, दो कंपोनेंट हैं सिर्फ जिसपे क्वेश्चन थोड़ा सा किसी भी लेवल पे आएगा जो कोई गारंटी नहीं ले सकता। SCIENCE एंड टेक्नोलॉजी और इंडियन economy, इसके लिए भी मैंने जनवरी से लेके जुलाई तक के लास्ट पार्ट रहता है, करंट अफेयर्स करवा दिए हैं, डिफेंस के भी मैं करवा दूंगा। बाकी ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो पिछले, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो तीन साल से अगर आपने फॉर्म अप्लाई करा है तो आप लोग हर एग्जाम के लिए ये चीज़ें जो है ना वो पढ़ के जा रहे हो। बस इस बार पेपर में जो एक चीज़ का ध्यान रखना वो ये ध्यान रखना है कि आप लोग जो चीज़ें गलत होती हैं, यानी कि जो चीज़ें आपकी नेगेटिव मार्किंग से कम होती है, उसको ध्यान में रखो। और ये पेपर एक अच्छा खासा कंपटीशन इसमें दिखेगा आप लोगों को, तैयारी बच्चे कर रहे हैं। तो ये तो दूसरा टेस्ट था। अभी मैं किसी भी बच्चे का जो है स्कोर कार्ड यहाँ पे नहीं दिखाऊंगा जिन भी बच्चों ने टेस्ट दिया है। मैं बस आपको एक आइडिया रेफरेंस के तौर पे बस बता सकता हूँ कि अब जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे हमारा यहाँ पे जो स्कोर गया है एटी, एग्जाम्पल के तौर पे eighty seven point two five ले लो, ठीक है। ये हैं आपकी sections. General knowledge with current affairs में twenty twenty two point two five सही स्कोर है। जीके विद JAMMU, JAMMU KASHMIR nineteen point five सही स्कोर है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सब सेक्शंस में सही है, बस इस पर्टिकुलर सेक्शन में। अब ये क्या करना है, ये आप लोगों को हर एक को ना एक सेल्फ एनालिसिस करना है हर टेस्ट के बाद कि कहाँ पे कितनी कमी आ रही है। अब कोई बच्चा आप लोगों को खुद ब खुद यहाँ पे दिख रहा है कि अगर आप यहाँ पे तीन, चार या पांच नंबर बढ़ा लो अगर अपने, तो ये 92 हो जाएगा और 92 पे आप जो होगा ना सीधा यहाँ पे आके स्टैंड करोगे फिर। तो ये आपको समझाने के लिए एक चीज़ थी। बाकी आपको बता दूं तैयारी आपको करनी पड़ेगी और अच्छे से करनी पड़ेगी। अगर आप नाइन्टीज़ में भी स्कोर कर रहे हो, एटीज़ में कर रहे हो या सेवेंटीज़ में कर रहे हो, अभी क्या है लास्ट का जो एक महीना है वो बहुत सारी चीज़ें जो है वो चेंज करता है। पंद्रह दिन का टाइम अब आपके पास फिर से होगा अगले टेस्ट के लिए। तो ये पंद्रह दिन कोशिश ये करनी है कि रिवीजन जो है उस पर फोकस रहे, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को ना ही ज़्यादा एक्स्ट्रा पढ़ें, ना ही लाइटली में लें कि हाँ भाई ENGLISH तो पढ़ी हुई है, REASONING तो पढ़ी हुई है। रोज़ प्रैक्टिस करो हर एक चीज़ की, क्योंकि देखो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के सामने है। बाकी जे एंड के का बच्चा बाद में पटवारी के लिए कम्पीट करेगा, आप लोगों के पास तो ये अपॉर्चुनिटी है, आप उर्दू क्वालिफाई कर चुके हो। अब ये चीज़ें जो है ना, अब कई बच्चा क्या करता है, कहता है यार ये number series, letter series, coding decoding कितनी ही पढ़े हम लोग। आपको कुछ नहीं करना, आप बस एमसीक्यूज लगाओ, गूगल से लगाओ, टॉपिक टेस्ट की फॉर्म में लगाओ, जहां से मिलते हैं वहां से लगाओ, बट इसको डेली करना है रोज। आपको मैं एक चीज बता देता हूँ, एक या दो क्वेश्चन ऐसा दिखेगा जिसमें आप फंसोगे, बट जिस दिन आप लोग प्रैक्टिस करते जाओगे, करते जाओगे, करते जाओगे, एग्जाम हॉल में आप लोग कभी किसी क्वेश्चन पे नहीं स्टक करोगे, इतनी गारंटी मैं यहाँ पे आपको दे सकता हूँ। फिर सेम चीज आती है आपकी कंप्यूटर के लिए और सेम चीज आती है ENGLISH के लिए, क्योंकि ये जो तीन सेक्शंस है ना, ये तीन सेक्शंस और ये दो सेक्शंस दोनों साठ साठ नंबर की हैं। यहाँ पे चार से पांच क्वेश्चंस या मान लो पांच से दस क्वेश्चंस ऐसे बन सकते हैं जो कि मुश्किल हो सकते हैं, पर इस सेक्शंस में ना कोई बहुत रेयर चांस होगा कि क्वेश्चन ज़्यादा डिफिकल्ट बन सकता है, JKSSB ज़्यादा मुश्किल बन सक, कर सकती है। और पेपर उसी का क्वालिफाई होता है जो सारा का सारा इजी वाला पार्ट अच्छे से सही करके आता है। तो ये आज आप लोगों के लिए एक होमवर्क भी है, आपको एनालिसिस पे जाके टेस्ट को, अपने टेस्ट को ये देखना है कि कितने नंबर और बढ़ सकते थे। मैंने आपको एक रफ एस्टिमेट दे दिया कि हर एक दो पॉइंट टू फाइव पे बच्चा बैठा होता है, लेकिन कोशिश करो चीज़ों को और Improve करने की। इसका कट है 86 टू 87.5, अगर इससे ज़्यादा है तो बहुत अच्छा आप इसको स्कोर कंसीडर कर सकते हो, अगर इससे कम है तो आपको और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अब मिलेंगे हम लोग अगले चौदह दिन के बाद। रिवाइज करके आना, अच्छे से पढ़ के आना, ताकि जब ये टेस्ट कंडक्ट होगा तो इसमें आप लोगों का खुद का स्कोर जो है वो Improve हो। रैंक जो मर्जी आए, आप लोग खुद अगर Improve करते जाओगे वो आपको आने वाले एग्जाम्स में भी हेल्प करके जाएगा। तो ये था हमारा एनालिसिस इस टेस्ट का। बाकी all the very best, see you soon, bye, take care. और हाँ, जो बच्चे CONSTABLE या फिर SUB INSPECTOR की तैयारी कर रहे हैं, आपको बताना इसके लिए भी जल्दी ही आपकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। इसके लिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है, बट हम लोग इसको भी जल्दी ही शुरू कर देंगे। Okay guys, bye, take care, all the very best, see you soon, take care.